साफ में आफ मैं आफ है एक शेम छाहरते जाएं है कि आफ अवेरीवान वेलकम चुकुकिंग विद बेनजिएर असलाम ओले कुम आज हम कृस्पी रवाडोसा बनाने जा रहे हैं उसके लिए हम एक बोल में ले लेंगे तीन चौथाई कप सूजी रवा आधा कप चावल का आठा आधा कप भर कर यूश किया है हमने दो टेबल स्पून मैदा थोड़ा नमक एक ती स्पून जीरा आठ से दस कड़ी पत्ते बारिक काटके दो हरी मिर्चियां चौप करके एक ती स्पून अद्रक बारिक चौप करके हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसे मिक्स करते जाएंगे हमने इसमें टोटल तीन कप पानी अड़ किया है याने की तकरीबन 700 ml पानी अड़ कर दिया है हम इसे दस मिनिट के लिए इसी तरह रहने देंगे ताकि सूजी जो है वो फूल जाए दस मिनिट हो चुके हैं बैटर को इस तरह रखते हम इसमें अब प्याज आड़ कर देंगे हम इसमें आधा कप प्याज आड़ कर रहे हैं बिल्कुल फाइन चॉप करके अच्छी तरह से एक पर चला लेंगे बस ऐसी ही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए यह इतना ही पतला होना चाहिए हमने इसमें टोटल तीन कप भर कर पानी यूज किया है थोड़ा सा घी लगा कर हम एक नॉन स्टिक पैन को ग्रीस कर लेंगे आपको ध्यान रखना है कि तवा बहुत गरम होना चाहिए रवा डोसा डालने के पहले हम इसे एक बार इस तरह चला लेंगे आप जितने भी रवीडोसे बनाएं आप ध्यान रखें कि आप पहले इसे इस तरह चलाएं और फिर इसे पैन पर डाले फ्लेम को हमें हाई रखना है जब हमें लगे कि यह हलका हलका ब्राउन हो जाएगा हम तब उस पर गी डालेंगे रवा डोसा हलका हलका ब्राउन हो रहा है यह पॉइन पर हम इस पर थोड़ा थोड़ा गी आड़ करेंगे आप चाहें तो ओयल यूज़ कर सकते हैं या बटर भी यूज़ कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से ब्राउन होता हुआ दिख रहा है हम फ्लेम को अब लो कर देंगे और इसे ध्यान से पल्टा देंगे फ्लेम को मीडियम करके दूसरी साइट पे भी हम इसे एक से दो मिनिट पका लेंगे हमारा क्रिस्पी रवा डोसा बनकर बिल्कुल तयार है आप देख सकते हैं कि हमारा रवा डोसा बहुत ही क्रिस्पी बनकर तयार हुआ है आप इसे नारियल की चटनी या मुंफली की चटनी दोनों से खा सकते हैं नारियल की चटनी और मुंफली की चटनी का वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड़ेड है आप इसे जरूर देखें और जरूर बनाएं इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे बिया है दोस्तों मेरी आप से गुजारेश है कि आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल बटन को भी याद से दबा दें ताकि मेरी वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलें